Hello everyone, welcome to NCERT Mantra. D T plus B exam date का आप लोग बहुत लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे और मुझसे भी पूछ रहे थे कि मैम एग्ज़ाम कब होंगे, तो uh, कोई uh, जो है ठोस हमें सूचना नहीं मिल रही थी, इसलिए मैं आपको अभी तक ये चीज़ें नहीं बता पा रही थी। लेकिन अब हमें कुछ जो है सोर्सेज हैं जिनसे हमें पता चला है कि एग्ज़ाम की जो टेंटेटिव डेट्स हैं उन पर बात चल रही है। तो इसलिए आज की जो वीडियो है उसमें हम डी टी प्लस बी की EXAM DATE के बारे में आपको बताएंगे कि एग्ज़ाम जो है वो कौन से मंथ में लेने की बात चल रही है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि पीजीटी के एग्ज़ाम कब होंगे, टीजीटी चाहे वो English, Hindi, maths, SST, science कोई भी सब्जेक्ट की टीजीटी हो उनके एग्ज़ाम कब होंगे, और जो नॉन टीचिंग पोस्ट की जो वैकेंसी आई थी नॉन टीचिंग पोस्ट के एग्ज़ाम कब होंगे। तो जो भी बच्चे पीजीटी, टीजीटी या नॉन टीचिंग पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं, आज की ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो से आज आपको एग्ज़ाम की टेंटेटिव डेट्स का कंफर्म पता लग जाएगा और उसके बाद आप अपना शेड्यूल बना के उसी के अनुसार तैयारी कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है NCERT MANTRA. यहाँ पर आप, आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, वो आप पूछ सकते हैं। आप ग्रुप पर हमारे मैसेज कर सकते हैं। साथ ही ये हमारा ऑफिशियल चैनल है NCERT MANTRA ऑफिशियल। यहाँ पर आप मैसेज नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर आपको notes, PDF, e books, previous paper ये सब मिल जाते हैं। तो अगर आप चाहें तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अब EXAM DATE की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे पीजीटी और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। तो देखिए पीजीटी और नॉन टीचिंग पोस्ट की अगर बात करें तो पीजीटी और नॉन टीचिंग पोस्ट के बारे में हमें ये पता चला है कि इनके एग्ज़ाम लेने की जो तैयारी है वो आपकी मिड जुलाई, 20 जुलाई के आसपास, ठीक है, मिड जुलाई से और अगस्त के बीच में, जुलाई अगस्त में आपके पीजीटी और नॉन टीचिंग एग्ज़ाम के जो है वो नॉन टीचिंग पोस्ट के जो एग्ज़ाम हैं उनको लेने की बात चल रही है। तो जो बच्चे पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या जो नॉन टीचिंग पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं वो ये मानकर चलिए चलें कि आपके पास अभी जो है मई का टाइम है, जून का टाइम है और जुलाई भी आधा आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अपना जो शेड्यूल है वो बना लें और इसी के अनुसार आप लोग तैयारी करें और अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। तो अब आपको पता लग गया आपके पास कितना टाइम है। तो पीजीटी और नॉन टीचिंग पोस्ट के एग्जाम आपको जुलाई अगस्त, मिड जुलाई से शुरू हो जाएंगे, अगस्त में ख़त्म हो जाएंगे। बात करें टीजीटी की, तो टीजीटी की जितनी भी पोस्ट हैं, चाहे टीजीटी इंग्लिश हो, हिंदी हो, मैथ्स, एसएसटी, साइंस, किसी भी पोस्ट कोड के लिए अगर आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो भाई देखो टीजीटी के एग्ज़ाम होने की बात चल रही है अगस्त सितंबर में। जैसे ही नॉन टीचिंग पोस्ट और पीजीटी के एग्ज़ाम खत्म होंगे वैसे ही टीजीटी के एग्ज़ाम जो हैं वो शुरू हो जाएंगे। ऐसा भी हो सकता है कि साथ साथ लेने की कोशिश की जाए, ठीक है। तो टीजीटी के एग्ज़ाम जो है अगस्त सितंबर में लेने की बात चल रही है, लेकिन अगर ज़्यादा चांसेस की बात करें तो मोस्टली ऐसा लग रहा है कि सितंबर सितंबर में सितंबर में जो एग्ज़ाम है वो लिए जाएंगे। तो D T plus B T G T की टेंटेटिव डेट्स अगर हम देखें तो अगस्त सितंबर में आपके जो एग्ज़ाम है वो आपको देखने को मिलेंगे या मिल सकते हैं। तो जो बच्चे टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं वो अपना ये मानकर चले कि मई, जून, जुलाई तीन महीने तो आपके पास सीधा सीधा है। तो अपना जो शेड्यूल है उसी के अकॉर्डिंग जो है अपनी तैयारी करें, अपना शेड्यूल बना लें, टाइम टेबल बना लें। और अब समय आ गया है कि क्योंकि टेंटेटिव डेट्स मैंने आपको बता दी हैं, तो अब बिल्कुल समय आ गया है कि आप जो है अपनी तैयारी को एक एक बहुत अच्छे लेवल पर लेकर जाएँ, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, इसलिए तैयारी भी बाकी बच्चों से अच्छी होनी चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही लेटेस्ट updates के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.